स्टूडेंट्स, पाठ है हमारा खिलौने वाला। वह देखो माँ, आज खिलौने वाला फिर से आया है, कई तरह के सुंदर सुंदर नए खिलौने लाया है। तो यहाँ पे बच्चा बात कर रहा है अपनी माँ से कि एक खिलौने वाला है और अलग अलग तरह के वो क्या लेके आया है, खिलौने लेके आया है। हरा हरा तोता पिंजरे में, गेंद एक पैसे वाली, छोटी सी मोटर गाड़ी है सरसर चलने वाली। तो बच्चा बोलता है कि वहाँ पे क्या है उसके पास, तोते में आ, क्या है, एक पिंजरे में तोता है, गेंद है एक पैसे की, और छोटी छोटी उसके पास क्या है, मोटर गाड़ियाँ हैं जो सर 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 करके चलती हैं। सीटी भी है कई तरह की, कई तरह के सुंदर खेल, चाबी भर देने से भग भग करती चलने वाली रेल। तो वो बोलता है कि उसके पास अलग अलग तरह की सीटियाँ हैं और चाबी भरने वाली क्या है, रेल भी हैं जो चाबी भरने से चलने लगती हैं। गुड़िया भी है बहुत भली सी, पहने कानों में बाली, छोटा सा टी सेट है, छोटे छोटे लोटा थाली। तो बोलती है उसके पास गुड़िया भी है और उसने क्या है, कानों में बाली पहनी हुई है, यानी कुंडल जो कान में इयरिंग्स पहनते हैं, और उसके पास एक छोटा सा टी सेट भी है, छोटे छोटे लोटा थाली और छोटे छोटे लोटा थाली यानी किचन सेट्स भी हैं उसके पास। छोटे छोटे धनुष बाण हैं, छोटी छोटी तलवार, नए खिलौने ले लो भैया, जोर जोर से वह रहा पुकार। तो बोलते हैं कि उसके पास छोटे छोटे लोटा थाली है, धनुष बाण है, छोटी छोटी तलवार है, नए नए खिलौने ले लो। वो ऐसा कह के चिल्ला रहा है कि खिलौने खरीद लो। मन्नू ने गुड़िया ले ली है, मोहन ने मोटर गाड़ी, मचल मचल सरला कहती है माँ से लेने को साड़ी। ठीक है, तो क्या वो बोलता है मन्नू ने गाड़ियाँ ले ली है और मोहन ने मोटर गाड़ी ले ली है और सरला भी अपनी माँ से कह रही है कि साड़ी ले लो। कभी खिलौने वाला भी माँ क्या साड़ी ले आता है, साड़ी तो वह कपड़े वाला कभी कभी दे जाता है। तो वो बोलते हैं कि खिलौने वाला साड़ी नहीं लाता है। अम्मा तुमने तो ला करके मुझे दे दिए पैसे चार, कौन खिलौना लेता हूँ मैं, तुम भी मन कर में करो विचार। तो वो बोलती है कि अम्मा तुमने मुझे चार पैसे दे दिए हैं, लेकिन मैं कौन सा खिलौना रहूँ, तुम भी सोचो और मुझे बताओ। तुम सोचोगी मैं ले लूँगा तोता बिल्ली मोटर रेल, पर माँ यह मैं कभी ना लूँगा, ये तो हैं बच्चों के खेल। तो बोलते हैं तुम सोच रही होगी माँ कि मैं तोता लूँगा, बिल्ली लूँगा, मोटर गाड़ियाँ रेल गाड़ियाँ लूँगा, पर माँ मैं ये कभी नहीं लूँगा क्योंकि ये तो सारे बच्चों के खेलने के खिलौने हैं। मैं तलवार खरीदूँगा माँ, या मैं ले लूँगा तीर कमान, जंगल में जा किसी ताड़का को मैं मारूंगा राम समान। तो बोलते हैं मैं ये सब चीज़ें नहीं लूँगा, मैं तो या तीर कमान तीर लूँगा, धनुष बाण तीर कमान लूँगा या तलवार लूँगा और राम जी जय श्री राम भगवान की तरह जंगल में जाके किसी ताड़का को विनाश करूँगा। तब से यज्ञ करेंगे असुरों का, मैं मार भगाऊँगा, यो ही कुछ दिन करते करते रामचंद्र बन जाऊँगा। तो वो बोलते हैं, जो तपस्वी होते हैं, यज्ञ करते हैं तो मैं उन उन सभी असुरों को भगाऊँगा जो उन्हें परेशान करते हैं और ऐसे अच्छे काम करते करते मैं एक दिन रामचंद्र भगवान की तरह बन जाऊँगा। यहीं रहूँगा कौशल्या, मैं तुमको यहीं बनाऊँगा, तुम कह दोगी वन जाने को हँसते हँसते जाऊँगा। तो बोलेगी मैं और मैं आपको अपनी कौशल्या माता की तरह मानूँगा, जैसे रामचंद्र भगवान कौशल्या माता को मानते थे वैसे ही मैं आपको मानूँगा। और अगर आप कभी मुझे कहते भी हो कि वन चले जाओ तो मैं हँसते हँसते मुस्कुराते हुए आपकी बात मान के जंगल की तरफ चला जाऊँगा। पर माँ बिना तुम्हारे वन में मैं कैसे रह पाऊँगा, दिन भर घूमूँगा जंगल में, लौट कहाँ पर आऊँगा। तो बोलते हैं लेकिन माँ जंगल में मैं आपके बिना कैसे रहूँगा, दिन भर तो मैं जंगल में इधर उधर घूम लूँगा, लेकिन जब शाम होगी तब मैं कहाँ जाऊँगा। किससे लूँगा पैसा, रूठूँगा तो कौन मना लेगा, कौन प्यार से बिठा गोद में मन चाही चीज़ें देगा। तो बोलते हैं किससे मैं रूठूँगा और किससे पैसे मांगूँगा, और अगर कभी मुझे प्यार आपकी तरह कौन गोद में बिठा के प्यार करेगा, मन चाही चीज़ें देगा। तो ये एक बच्चा है जो खिलौने वाले के से क्या कर रहा है, उनके पास खिलौना वाला आया है, अब वो खिलौने वाले का बता रहा है कि इसके पास क्या क्या चीज़ें हैं। तो बोल रहा है कि मैं खिलौने, रेलगाड़ी, बॉल ऐसी चीज़ें नहीं लूँगा, मैं कैसी चीज़ें लूँगा, तीर कमान लूँगा और क्या बोलते हैं रामचंद्र भगवान की तरह बनूँगा। तो ये कविता हमारी लिखी है सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने। तो अब आपको भी यह कविता दो से तीन बार पढ़नी है।
I hope आप लोगों को यह कविता अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब आप भी इस कविता को अच्छे से पढ़िए और याद कीजिए।